भारत ने एक साल पहले जिस अर्श दल्ला के बारे में कनाडा को चेतावनी दी थी, उसे अब जाकर गिरफ्तार किया गया है। कनाडा में खालिस्तानी आतंकवादी अर्शदीप सिंह गिल उर्फ अर्शदीप दल्ला को 10 नवंबर को अरेस्ट किया गया। इसी के साथ भारत ने एक बार फिर कनाडा से दल्ला को भारत को सौंपने की मांग की है। इसके पहले 2023 में भी भारत ने कनाडा से दल्ला को प्रत्यार्पण का अनुरोध किया था। दल्ला ने 2023 में हरजीत सिंह निज्जर की हत्या के बाद खालिस्तान टाइगर फोर्स की कमान संभाल ली थी। भारत ने उसे इंडिविजुअल टेररिस्ट डिक्लेयर किया था। अर्श दल्ला का सफर पंजाब के मोगा के एक छोटे से गांव से शुरू हुआ था। शुरू में वो सिर्फ एक लोकल गैंगस्टर था, लेकिन 2020 में वो कनाडा में बसने के बाद वो आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होने लगा। कनाडा में वो हरजीत सिंह निज्जर के संपर्क में आया और यहीं से उसके टेरर नेटवर्क की शुरुआत हुई। हरजीत सिंह निज्जर तब केटीएफ का मुखिया था। निज्जर की हत्या के बाद डल्ला ने केटीएफ की जिम्मेदारी संभाली और कनाडा से भारत में आतंकवाद फैलाने लगा। अर्श डल्ला ने पंजाब और हरियाणा के युवाओं को आतंक की राह पर ले जाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इसके लिए उसने सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया और भरपूर इस्तेमाल किया। सोशल मीडिया के जरिए वो युवाओं को Khalistani विचारधाराओं में फंसाकर अपने आतंकवादी नेटवर्क में शामिल करता था। भारतीय खुफिया एजेंसियों ने उसके खिलाफ हिंसक अपराध, टारगेट किलिंग्स और शांति भंग करने के कई मामले दर्ज कर रखे हैं और वो ब्लैक लिस्टेड है। भारत के विदेश मंत्रालय ने हाल ही में कनाडा में डल्ला की गिरफ्तारी की पुष्टि की। विदेश मंत्रालय ने बयान जारी करते हुए कहा कि इस मामले में कनाडा से फिर से दल्ला को भारत भेजने को कहा गया है। इसके पहले जुलाई 2023 में भी भारत ने एक गुहार लगाई थी और कनाडा से दल्ला की गिरफ्तारी के बाद मांग की थी और उसे भारत भेजने को कहा था। मगर गौर करने वाली बात है कि तब कनाडा ने इस मांग को ठुकरा दिया था, जबकि भारत ने दल्ला के खिलाफ ठोस सबूत और आपराधिक गतिविधियों की जानकारी कनाडाई अधिकारियों को सौंप दी थी और इसकी पुष्टि भी की थी। हालांकि कनाडा के कान पर जू तक नहीं रहेंगी। आपको बता दें कि अर्श डल्ला का आतंकवादी नेटवर्क सिर्फ भारत और कनाडा तक सीमित नहीं है। उसका नेटवर्क अमेरिका, यूरोप और मिडल ईस्ट जैसे देशों में भी है। उसे पाकिस्तान की आईएसआई और लश्कर तैयबा जैसे आतंकी संगठनों के साथ मिलकर पंजाब में ड्रोन के जरिए हथियारों की तस्करी के भी मौके मिल चुके हैं और वो इन कामों को अंजाम भी दे चुका है। इतना ही नहीं, डल्ला ने पंजाब में कई बड़े नेताओं को निशाना भी बनाया है। साल 2022 में वो और निज्जर डेरे के सदस्य मनोहर लाल की हत्या में शामिल था और साल 2024 में उसने कांग्रेस नेता बलविंदर सिंह बल्ली की हत्या की जिम्मेदारी भी सोशल मीडिया के जरिए ली थी। हरजीत सिंह निज्जर की हत्या के बाद अर्श डल्ला केटीएफ का लीड आतंकी बन गया। केटीएफ का भारत में आतंक फैलाने का इतिहास काफी लंबा रहा है और इसे पाकिस्तान की आईएसआई से समर्थन भी मिलता रहा है। निज्जर के मारे जाने के बाद डल्ला ने आतंक के इस नेटवर्क को और बड़ा किया और और बढ़ाया। डल्ला का आतंक का सफर और खौफ तब और बढ़ गया जब उसकी दुश्मनी पंजाब के कुख्यात लॉरेंस बिश्नोई गैंग के साथ हो गई। दिसंबर 2023 में बिश्नोई गैंग ने कनाडा के विनिपेग में डल्ला के साथी सुखा दुनीके की हत्या कर दी थी। बिश्नोई गैंग ने इसके अलावा पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी भी ली थी और हाल ही में उसने बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान को धमकी भी दी है। अब देखिए, गौर करने वाली बात है कि अर्श दल्ला की गिरफ्तारी उस वक्त हुई है जब भारत और कनाडा के बीच रिश्तों में फिलहाल से तनाव बना हुआ है। कनाडाई प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने निज्जर की हत्या में भारतीय सरकार के एजेंट्स की भूमिका का आरोप लगाया है, जिसे भारत ने सिरे से खारिज कर रखा है।
इस विवाद के चलते दोनों देशों ने एक दूसरे के कई राजनयिकों को भी निष्कासित भी कर दिया है और दोनों देशों के रिश्ते फिलहाल ऑल टाइम लो पर हैं। डल्ला का प्रभाव और आतंक का नेटवर्क उसे भारत के सबसे खतरनाक और वांटेड आतंकियों में से एक बनाता है। पंजाब का ये लोकल गैंगस्टर अब एक ऐसा खालिस्तानी आतंकवादी बन गया है जो भारत में मुसीबत खड़ी करना चाहता है और इससे भारत की सुरक्षा पर भी बड़ा खतरा मंडरा रहा है। भारत को उम्मीद है कि इस बार कनाडा उसकी अपील को मानकर डल्ला को भारत के हवाले कर देगा। कम से कम विदेश मंत्रालय के जो बयान आए हैं उससे तो ऐसा ही लगता है। अर्श डल्ला की गिरफ्तारी से उम्मीद है कि भारत को इस बार इस आतंकवादी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का पूरा मौका मिलेगा और देश में शांति बहाल करने का भी पूरा मौका मिलेगा। एक कदम तो बढ़ ही जाएगा। ये भी कहना गलत नहीं होगा कि कहीं ना कहीं इस समय भारत कनाडा के जो रिश्ते खराब हुए हैं उसमें भी सुधार आ सकता है अगर डल्ला को भारत भेज दिया जाता है। इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है यह मुझे कमेंट से बताएं। मेरा नाम है वैभव, देखते रहिए Zee Switch.